Good evening everyone, welcome back to our channel. मेरा नाम अंशुल है। चले देख लेते हैं कल के लिए क्या price action हो सकता है और मार्केट किस डायरेक्शन में मूव कर सकता है। सबसे पहले देख लेते हैं Nifty. आज Nifty का एक मंथली एक्सपायरी भी था। अगर Nifty का ओपनिंग देखते तो एक फ्लैट ओपनिंग देता हुआ नीचे की साइड आया, पर कहीं ना कहीं जो एक 21,900 का सपोर्ट लेवल था, जहाँ से अगर पुराने दिन पे भी देखते हैं तो यहाँ से एक शार्प रैली ऊपर की साइड आया था। इसी लेवल पे सपोर्ट लेता हुआ ऊपर की साइड गया, एक हंड्रेड पॉइंट्स रैली किया ऊपर की साइड, पर कहीं ना कहीं 22,000 को एक रेजिस्टेंस मान के नीचे की साइड एक शार्प फॉल दिया। ये शार्प फॉल कंटिन्यू कंटिन्यू नहीं हो पाया। अगर हम वन आवर टाइम फ्रेम में देखते हैं तो यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बनता हुआ नज़र आ रहा है और आज के दिन Nifty इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक नहीं कर पाया। अगर मैं पंद्रह मिनट में वापस आता हूँ तो इसी ट्रेंड लाइन पे मल्टीपल टाइम सपोर्ट लिया आज के पूरे trading सेशन में, जहाँ पे यहाँ पे एक डबल बॉटम बनता हुआ भी नज़र आ रहा है। और जब भी ये ऊपर जाके ये रेजिस्टेंस ले रहा था ट्वेंटी टू थाउजेंड पे, नीचे के साइड आते ही ये ट्रेंड लाइन पे ही सपोर्ट लिया है और लास्ट के हाफ एन आवर में इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट देके और ये जो रेंज था इसका भी ब्रेकआउट दिया और कहीं ना कहीं एक और जो price action बना था लोअर लो लोअर हाई का, उसी लेवल पे आके क्लोजिंग दिया है। अगर हम Nifty का OI देखते हैं तो ट्वेंटी टू थाउजेंड पे एक स्ट्रॉन्ग कॉल रेटिंग के साथ एक क्लोजिंग दिया है इस इस मंथली एक्सपायरी में। अगर मैं डायरेक्टली नेक्स्ट वीक में स्किप करता हूँ तो यहाँ पे दोनों ट्वेंटी टू थाउजेंड पे पुट राइटर्स और कॉल राइटर्स दोनों इक्वल मात्रा में है, जहाँ पे ये एक straddle सिनेरियो है, एक इंडिसिसिव सिनेरियो है। अगर हम ऊपर की साइड देखते हैं तो ट्वेंटी टू वन हंड्रेड और टू हंड्रेड पे अच्छा खासा कॉल रेटिंग है, ये लेवल से एक रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। डाउन साइड पे ट्वेंटी वन नाइन हंड्रेड और ट्वेंटी वन एट हंड्रेड अच्छा सपोर्ट लेवल की तरह काम करेगा। अगर हम चार्ट पे वापस आते हैं तो ये जो रेंज होगा Nifty के लिए twenty two fifty, twenty two one hundred से लेके ट्वेंटी वन नाइन हंड्रेड तक, ये पूरा रेंज एक वॉलेटाइल रेंज होगा Nifty के लिए। अगर Nifty इस रेंज में खुल के ऊपर की साइड जाता है तो एक डायरेक्ट रेजिस्टेंस ट्वेंटी टू टू हंड्रेड पे है। इसके ऊपर अगर हम देखते हैं तो डायरेक्टली जो ए टी एच रेजिस्टेंस है ट्वेंटी टू थ्री हंड्रेड पे, ये लेवल एक रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा। अगर Nifty बाई चांस भी नीचे के साइड आता है तो ये ट्रेंड लाइन एक सपोर्ट की तरह काम करेगा। अगर ये ट्रेंड लाइन फेल होता है तो डायरेक्टली ट्वेंटी वन सेवन हंड्रेड और ट्वेंटी वन फाइव हंड्रेड के पास सपोर्ट देखने को मिल रहा है। अगर Nifty में एक डायरेक्ट गैप अप खुलता है तो ये ट्वेंटी टू टू हंड्रेड एक रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा, क्योंकि ये पूरा रेंज फिर से एक वॉलेटाइल रेंज हो जाएगा और ये लेवल से ही एक शार्प फॉल हमको देखने को मिला था दो दिन पहले, राइट। अगर ये लेवल ब्रेक करता है तो एक अच्छा खासा रैली ऊपर की साइड देखने को मिल सकता है, नहीं तो नीचे के साइड फिर से आके गैप क्लोज करके एक गैप सपोर्ट ले सकता है या फिर डायरेक्टली ये ट्रेंड लाइन ब्रीच कर सकता है। अगर गैप डाउन खुलता है और ऊपर की साइड जाता है तो ये जो ट्रेंड लाइन है ये एक रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा और फिर से Nifty नीचे के साइड एक पैनिक सेलिंग देखने को मिल सकता है, राइट। अगर हम Bank Nifty देखते हैं, Bank Nifty भी एक फ्लैट ओपनिंग देके ऊपर की साइड जाने की कोशिश किया, पर फोर्टी सिक्स टू हंड्रेड के आसपास एक रेजिस्टेंस लेता हुआ नीचे की साइड एक शार्प फॉल दिया, जहाँ पे ये forty six, forty five six hundred level एक सपोर्ट की तरह काम किया। एक फोर हंड्रेड पॉइंट के फॉल बाद ये कंटिन्यू नहीं कर पाया और आज के दिन पूरा रिकवर भी किया ये फॉल को और कहीं ना कहीं फोर्टी सिक्स थ्री हंड्रेड के पास एक रेजिस्टेंस लेके क्लोजिंग दिया है। अगर हम Bank Nifty का OI देखते हैं तो आज का जो एक्सपायरी है ये फोर्टी सिक्स वन हंड्रेड से लेकर फोर्टी सिक्स टू हंड्रेड के रेंज के अंदर क्लोजिंग दिया है। अगर हम डायरेक्टली नेक्स्ट वीक के एक्सपायरी देखते हैं तो फोर्टी सिक्स थाउजेंड पे स्ट्रॉन्ग पुट राइटिंग देखने को मिल रहा है, पर अच्छा खासा कॉल राइटिंग भी है। सिंस Bank Nifty forty six thousand के ऊपर है तो will consider this as a major support, क्योंकि यहाँ पे ही मेजोरिटी पुट राइटर्स है। ऊपर की साइड देखते हैं तो फोर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड और फोर्टी सेवन थाउजेंड पे अच्छा खासा कॉल राइटिंग देखने को मिल रहा है। डाउन साइड पे फोर्टी फाइव फाइव हंड्रेड और फोर्टी फाइव थाउजेंड पे put writing which will act like a support. अगर हम Bank Nifty के चार्ट पे वापस आते हैं तो आज का जो हाई है या क्लोजिंग हाई है फोर्टी सिक्स फोर हंड्रेड के पास, और ये जो एक स्विंग लो देखने को मिल रहा है फोर्टी सिक्स थाउजेंड, ये एक थ्री हंड्रेड पॉइंट का रेंज, एक वॉलेटाइल रेंज होगा Bank Nifty के लिए। अगर Bank Nifty फ्लैट खुल के ऊपर की साइड जाता भी है तो फोर्टी सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के पास एक रेजिस्टेंस है जहाँ से एक शार्प फॉल Bank Nifty में भी देखने को मिला था, राइट। ये लेवल एक रेजिस्टेंस की तरह काम कर सकते हैं और Bank Nifty फिर से डाउन ट्रेंड में आ सकता है। अगर बाइंग मोमेंटम स्ट्रॉन्ग है तो डायरेक्टली ये जो फोर्टी सेवन थाउजेंड का रेजिस्टेंस है ये लेवल टेस्ट कर सकता है। अगर डाउन साइड आता है तो एक थ्री हंड्रेड फोर हंड्रेड पॉइंट्स नीचे फोर्टी फाइव सिक्स हंड्रेड के पास एक सपोर्ट लेवल है जो आज का इंट्राडे लो है, ये लेवल एक सपोर्ट की तरह काम करेगा। अगर इसके नीचे आता है तो forty five two hundred directly four hundred five hundred points down forty five two hundred के पास अगला सपोर्ट देखने को मिल रहा है। अगर Bank Nifty में गैप अप ओपनिंग आता है अबव फोर्टी सिक्स सिक्स हंड्रेड के ऊपर खुलता है तो एक रेजिस्टेंस फोर्टी सेवन थाउजेंड पे है, अगर इसको भी ब्रेक करता है तो डायरेक्टली फोर्टी सेवन फाइव हंड्रेड पे अगला रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। अगर डाउन साइड आता है तो फोर्टी सिक्स थाउजेंड एक जो राउंड लेवल है ये लेवल एक सपोर्ट की तरह काम करके Bank Nifty रिवर्सल दे सकता है। अगर Bank Nifty में एक गैप डाउन आता है बिलो फोर्टी फाइव फाइव हंड्रेड या फोर्टी फाइव सिक्स हंड्रेड तो एक फिर से पैनिक सीनरियो आ सकता है या पैनिक सीनरियो ट्रिगर कर सकता है जहाँ पे Bank Nifty और एक थाउजेंड पॉइंट्स नीचे की साइड रैली कर सकता है। तो ये होगा हमारा एनालिसिस कल के लिए। Thank you.